Subscribe करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो मेरा नाम है असीम और आप लोग देख रहे हो Bodybuilding Insider. तो फ्रेंड्स, अब Thailand Pro जो है हमारा खत्म हो चुका है। आप सभी लोगों को मालूम हो चुका होगा कि रिजल्ट क्या है Thailand Pro का, मेंस फिजिक कैटेगरी का। तो फ्रेंड्स, हम लोग रिजल्ट्स के बारे में बात करने वाले इस वीडियो के अंदर, जो रिएक्शन था Thailand Pro के बाद और क्या Thailand Pro controversial था कि नहीं था, हम लोग उस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग रिजल्ट के बारे में बात करते हैं। पहले हम लोग बात करते हैं जिनकी placing नहीं आई थी, उनका नाम है junaid kaliwala, जिनकी I believe लोग कह रहे थे कि placing आई है सेवनटीन्थ एंड कई लोग कह रहे थे कि लास्ट placing आई है उनकी, और थर्टीन placing आई है raja ajith की। तो इनका दोस्तों फर्स्ट प्रो शो था इनका, तो इनकी थर्टीन placing आई है। अब हम लोग नज़र डालते हैं टॉप फाइव के अंदर। 5th placing पर आते हैं Afroz khan, 4th placing आती है हमारे nishant bansal की, थर्ड placing आई है जोशुआ इंग की और सेकंड placing आई है जोवेन सागाबेन, जो कि थोड़ा सरप्राइजिंग था। और फर्स्ट placing आई है, आ, इनका थोड़ा नाम अजीब सा है बट इनका नाम है टीटी करके इनका कोई नाम है दोस्तों, <laughs> थोड़ा फनी नेम है बट फिर भी। एंड कहा जा रहा था कि ये ऑर्गेनाइजर हैं इवेंट के। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग विनर से ही शुरुआत करते हैं। विनर के बारे में बात करें दोस्तों, इनका नाम है टीटी। और मैंने एक चीज़ नोटिस करी थी कि जब प्री जजिंग के टाइम पे जो जजेस थे, इन्होंने इनको सेंटर पर ही रखा था स्टेज पे, इनको ज़्यादा मूव नहीं कर रहे थे। मूव करा जा रहा था nishant bansal को मूव करा जा रहा था और जोवेन सागाबेन को मूव करा जा रहा था और इनसे कंपेयर करा जा रहा था। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग ये वाली वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये वाला मोमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर आप देख सकते हो कि nishant bansal को जजेस बीच में से हटा देते हैं और साइड पे कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे ये पता लगता है कि जो जजेस ने मन बनाया हुआ था उनके टॉप थ्री का, वो बीच के तीन एथलीट्स का था। और जब वो निशांत को साइड पे कर देते हैं तो उससे पता लग जाता है कि उन्होंने जजेस ने निशांत को फोर्थ पे रखा था। तो ये वाला मोमेंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अगर मैं विनर के बारे में बात करूँ तो इनके कोच का नाम उमार वेंचुर है, काफ़ी ज़्यादा जाने माने कोच हैं और मेंस फिजिक के एथलीट्स को ये यूजली कोचिंग करा करते हैं। दूसरी placing की बात करें दोस्तों जोवेन की, तो मेरे को ये काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग लगा because मुझे तो यही लग रहा था मेरे हिसाब से कि जोवेन सागाबेन Thailand Pro mens physique का जीत जाएंगे। और आप लोग देख सकते हो कि जोवेन जब पोजिंग करने के लिए आए थे अपनी स्टेज के ऊपर तो उन्होंने जर्मी बुंडिया की एग्जैक्ट 2017 की पोजिंग रूटीन फॉलो करी थी और आप लोग ये वाली चीज़ इस वीडियो के अंदर नोटिस कर सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं थर्ड placing की, जिनका नाम है जोशुआ इंग। अब इनकी बात करूँ फ्रेंड्स तो इन्होंने एमेच्योर शो जीता था जो कि एक दिन पहले हुआ था प्रो शो से पहले का, और उसके अगले दिन ही ये थर्ड placing आ गई इनकी, तो ये बहुत ही बड़ी बात है। और इनकी जो फिजिक थी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी, हार्ड लग रहे थे, थ्री डी लग रहे थे, तो इनकी थर्ड placing आई थी। अब हम लोग बात करते हैं फोर्थ placing की, जिनका नाम है nishant bansal, हमारे इंडियन एथलीट। एक चीज़ मैंने नोटिस करी है फ्रेंड्स कि इनका जो टैन था काफ़ी ज़्यादा डार्क लग रहा था स्टेज के ऊपर, और नॉर्मली अगर आप लोग बैक स्टेज पे भी नोटिस करो तो इनका जो टैन हुई हुई थी इनकी फिजिक पर काफ़ी ज़्यादा डार्क लग रही थी। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों में से कई लोगों को नहीं पता है तो मनोज पाटिल भी आए थे इंस्टाग्राम लाइव पे और उन्होंने भी हेल्प करी थी nishant bansal की पोजिंग के लिए। और जो ये वाली बात थी प्री जजिंग के बाद हुई थी। उसके बाद आती है हमारी 5th placing और हमारे इंडियन एथलीट Afroz khan की। अब फ्रेंड्स, मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि जजेस ने इनको ज़्यादा कंपेयर नहीं करा दूसरे एथलीट्स के साथ, इनको मूव नहीं करा था स्टेज पर। अगर मैं एक्सपेक्ट करता तो इनको थोड़ा मूव करना चाहिए था और दूसरे एथलीट्स के साथ कंपेयर करना चाहिए था Afroz khan को, ताकि एक अच्छी तरीके से हम लोग कंपैरिजन देख सकें। अब दोस्तों हम लोग फाइनली बात करते हैं कि क्या Thailand Pro controversial था कि नहीं था। अब देखो दोस्तों, जो बॉडी बिल्डिंग है एक सब्जेक्टिव स्पोर्ट है। जो चीज़ मुझे अच्छी लग रही हो किसी बॉडी बिल्डर पे या कोई फिजिक मुझे अच्छी लग रही हो, हो सकता है कि जजेस को वो वाला पैकेज ना पसंद आ रहा हो। तो इसका मतलब है कि क्या जोवेन सागामैन शो जीत सकते थे? एब्सोल्युटली। और क्या nishant bansal को एटलीस्ट थर्ड placing मिलनी चाहिए थी? ऐसा हो सकता था। But friends, at the end of the day it is body building. और मैं एक चीज़ कह सकता हूँ फ्रेंड्स कि जो हमारे Indian Athletes थे वो बाहर के प्रो शो के अंदर टॉप 5 के अंदर आए, 5th placing पर आए और 4th placing पर आए, और बाकी दो Indian Athletes ने भी कम्पीट किया था। तो टोटल 4 Indian Athletes ने बाहर इंटरनेशनल प्रो शो खेला था। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ी बात है और मैं इतना ही कह सकता हूँ कि जो mens physique india का जो फ्यूचर है बहुत ज़्यादा ब्राइट है। और मैं सारे Indian Athletes को जिनकी placing आई और जिनकी placing नहीं भी आई उन सभी को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा, और जो विनर्स थे कॉन्टेस्ट को मैं उनको भी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मैसेज समझ में आ गया होगा इस वीडियो का। और फ्रेंड्स, मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, और भी बॉडी बिल्डिंग की वीडियोस मैं डालता रहूँगा, तो आप लोग बने रहिए दोस्तों चैनल पे। मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.